ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बहुत ही साधारण सा उपाय बता रहा हूँ। यह उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। श्रावण मास लगते ही सभी लोग मंदिरों में जाना शुरू कर देते हैं। वैसे तो प्रतिदिन मंदिर जाते हैं और बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि हफ़्ते हफ़्ते जाते हैं, लेकिन श्रावण मास में लोगों का प्रतिदिन आना जाना मंदिरों में खासकर लगा रहता है और खासकर श्रावण मास में भगवान शिव की पूजा का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति श्रावण मास में भगवान शिव की आराधना करते हैं, उनके सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे उपाय होते हैं, देखने में साधारण होते हैं, लेकिन उनका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा होता है। आज मैं आपको एक बाल्टी पानी का उपाय बता रहा हूँ। दोस्तों, यह उपाय बेहद ही चमत्कारी है। जिसकी पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति में रुकावटें आ रही हैं या विवाह के योग नहीं बन पा रहे हैं, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, उनको ये उपाय करना चाहिए। श्रावण मास में लोग भगवान शिव जी का अभिषेक करते हैं, भगवान शिव का दूध से अभिषेक करते हैं, पंचामृत से अभिषेक करते हैं, भगवान को बेलपत्र अर्पण करते हैं, भगवान को भस्मी अर्पण करते हैं, नाना प्रकार से भगवान शिव की पूजा की जाती है, आराधना की जाती है। लेकिन कुछ ऐसे साधारण से उपाय हैं जिनका विशेष महत्व होता है। दोस्तों, ये उपाय आपको करना है अपनी कोई भी मनोकामना बोल करके। आपको क्या करना है कि शिव मंदिर जाना है। पहले आप भगवान शिव जी को नमस्कार करेंगे और उसके बाद में आपको क्या करना है कि जिस जगह पर शिवालय होता है, जिस जगह पर शिवालय होता है, शिवालय के पास जितनी भी जगह होती है, उसके आसपास की जगह आपको पानी से धोनी है। शिवालय जिस जगह स्थापित है, पहले आप भगवान गणेश जी पर स्नान कराएँ, भगवान शिव जी को स्नान कराएँ और शिवलिंग के पास जितनी भी चीजें हों सारी चीजें आपको हटा करके स्नान करा देना है और फिर शिवालय से नीचे जितना भी फर्श का जगह होती है आपको पानी से धो देना है। नियमित रूप से आपको यह नियम चालू कर देना है। आपको बाल्टी में पानी लेना है और भगवान शिव से मनोकामना बोलनी है। उसके बाद में आपको वो सारी चीजें सारी जगह धो देनी है। कोई शर्म नहीं करनी आपको, मनोकामना बोल धो देनी है। उसके बाद में आप भगवान शिव की पूजा करें। जब आप ये श्रम कर लें उसके बाद भगवान शिव की पूजा करिए, बेलपत्र चढ़ाइए, भाँग धतूरा चढ़ाइए, दूध चढ़ाइए, घी चढ़ाइए, जो भी आपको चढ़ाना है शिवलिंग पर आप चढ़ाएँ। लेकिन एक बाल्टी का ये उपाय आप जरूर करना है। श्रावण मास की श्रावण में पूरे महीने आप ये उपाय कर लीजिए और देखना कितने लाभ आपको प्राप्त होंगे। विशेष महत्व होता है इसका। जो व्यक्ति मंदिर में झाड़ू लगाता है, मंदिर को धोता है, मंदिर में पोंछा लगाता है, करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। आप ये उपाय जरूर करें, देखना कितनी जल्दी लाभ मिलेगा।